Welcome friends, welcome back to my channel. आप काफ़ी दिनों के बाद आज मैं एक वीडियो लोड करने जा रहा हूँ Hindu Law पे, और I am sorry कि काफ़ी दिनों तक मैं कोई वीडियो नया नहीं लेके आया because of some reasons, लेकिन अब रेगुलरली मैं अपडेट करता रहूँगा और नए videos political science and legal studies पे ट्वेल्थ के टॉपिक्स पे रेगुलरली अपलोड करता रहूँगा। Right, <coughs> so if we talk about Hindu law, इसकी अगर हम बैकग्राउंड में थोड़ा सा जाएं कि हमारा जो Hindu Law है उसमें वैदिक एजेस से लेकर हमारी हिस्ट्री, पूरा जो हिस्ट्री है, इंडियन हिस्ट्री है, उसमें बहुत एक इन्फ्लुएंशियल रोल हुआ रहा है रिलीजन का और धर्म का। चाहे हम ब्रॉन्ज एज की बात करें या इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करें, तो बहुत पुरानी जो हमारी फिलोसफिकल डिस्कोर्सेज हैं वो वेदास हैं, उपनिषद्स हैं, उनका बड़ा एक सिग्निफिकेंट रोल रहा है हमारे Hindu Law में। लॉ हमने एक वर्ड इस्तेमाल किया है धर्म, लेकिन जो धर्म वर्ड है वो काफ़ी काफ़ी और भी उसकी मैनिफेस्टेशंस हैं और और भी ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव वर्ड है लॉ से। जो पुराना क्लासिकल Hindu Law था हमारा वो रिलीजन पे बेस्ड था। उसमें रिलीजन और रिलीजियस प्रैक्टिसेस उसको डिसाइफर करना लॉ से बड़ा मुश्किल सा काम है। अगर हम देखें, आज भी हम बात करते हैं, अगर हम एज अ लेमन बात करते हैं, हमारी जब हम किसी के एक्शंस को चेक करने की कोशिश करते हैं, हम बोलते हैं कि ये ये धर्म के हिसाब से ठीक नहीं हो रहा है, तो वो धर्म एक मॉरल कंडक्ट और rules, violation of rules and regulations, वो सबको कवर कर लेता है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो क्लासिकल Hindu Law था, it was purely based on Vedas. Vedas में इसमें एक सेंट्रल रोल प्ले किया और it was decentralized and diverse in practice and different between communities based on locations, vocational groups etcetera and castes. तो आप नो डाउट वेदास ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, लेकिन जगह, आपकी कम्युनिटीज़, फिर कम्युनिटीज़ के बाद कास्ट, फिर उसके बाद आपके ग्रुप, कम्युनिटी, कम्युनिटीज़ की जैसे मर्चेंट ग्रुप है, मिलिट्रीज़ हैं या टेम्पल ग्रुप्स हैं, उन सब के लिए अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस जो थे वो डिस्कस किए गए क्लासिकल Hindu Law में। अगर हम क्लासिकल Hindu Law के सोर्सेज की बात करें, जैसे हमने बात की, धर्म एक बड़ा इंपॉर्टेंट एक फैक्टर है इसमें। धर्म का संस्कृत मीनिंग है राइटियसनेस, ड्यूटी और लॉ, जैसे मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया। धर्म एक वाइडर मीनिंग है इसका, इसमें आप कह सकते हो कि हमारी legal duties, religious duties, laws, court procedures, human activities which included rituals, purification, personal hygiene, modes of dress, ये सब कुछ जो था वो धर्म शब्द में कवर होता था। तो एक तरह से आप कह सकते हो एक प्रिंसिपल गाइडिंग फोर्स थी हमारी लाइफ के हर एक एस्पेक्ट को रेगुलेट करने की, that was what we called dharma. तो this is one of the main and the first and foremost sources of Hindu law. Then after dharma अगर हम बात करें, सोर्सेज और क्या थे? वेदास, जिसकी हमने पहले भी बात की। जो मेन वेदास इसमें आ गए आपके चार वेदा, ऋग्वेदा, यजुर्वेदा, सामवेदा, अथर्ववेदा, ठीक है। और ये है क्या? Basically it's a collection of hymns, praises and ritual instructions. और वेदा का एक्चुअल लिटरल मीनिंग क्या है? Revelation, that something which you have revealed. Second source is the Smritis, ठीक है। स्मृति का मतलब है रिमेम्बरेंस, जो आपको याद लोग थे जिन्होंने उसको समझा था, एक्सप्लोर किया था, स्टडी किया था, उन लोगों की रिमेम्बरेंस में वेदास के बारे में क्या चीज़ें थी, वो ट्रेडिशंस, वो सब चीज़ें जो है स्मृतिज में आ गई, ठीक है। So they are humanly authored written text that contain and collected traditions. अब ये स्मृति जो थी वो रिमेम्बरेंस के बेसिस पर लिखी गई, ठीक है। तो धर्मशास्त्र और रिलीजियस टेक्स्ट में uh, आप ये कह सकते हैं हमारी जो है धर्मशास्त्र की जो रिलीजियस टेक्स्ट हैं वो स्मृति के फॉर्म में है, है ना। और अलग-अलग स्कॉलर्स ने इनको अलग-अलग तरह से लिखा है, डिराइव्ड फ्रॉम the वेदा, जैसे मनुस्मृति होगी, ठीक है, एक एग्जाम्पल आप इसका ये ले सकते हैं। थर्ड सोर्स जो है आ, हमारे धर्म का, that is called आचारा, ठीक है, आचरण जिसको हम कह सकते हैं, ठीक है, समझने के लिए। तो इसका मतलब क्या था? कस्टमरी लॉ, और ये इसमें इंक्लूडेड थे norms of particular community which included you know groups, उसमें उनकी अलग-अलग ग्रुप्स के क्या-क्या उनका बिहेवियर होना चाहिए, क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, that was all included in achara, ठीक है। बोथ वेदास एंड स्मृतिज जहाँ पर साइलेंट होते थे वहाँ पर आचार इसका हेल्प लिया जाता था for the interpretation and explanation. और धर्मशास्त्र भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स है Hindu Law का, ठीक है। धर्मशास्त्र एक स्मृति का ही एग्जाम्पल है, is a kind of a smriti आप कह सकते हो। और आ, ये भी रिलीजियस और लीगल ड्यूटीज़ के बारे में बात करता है धर्मशास्त्र, है ना। इसमें भी बहुत सारे वॉल्यूम्स हैं, हंड्रेड्स ऑफ सच टेक्स्ट हैं जिनको हम धर्मशास्त्र कह सकते हैं, because anything which is related to the dharma and the duties, religious legal duties of the society and different sections of the society can be referred to as Dharmashastra, ठीक है। तो ये क्या करता है basically, this also provides us rules for the life of an आइडियल हाउस होल्डर, ठीक है, कि एक आइडियल हाउस होल्डर क्या है, उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, वो क्या उसको करना है, उसका रिलीजियस, उसका डेली रूटीन क्या होना चाहिए, रिलीजन के लिए, सोसाइटी के लिए, फैमिली के लिए उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ये सब कुछ इसमें इंक्लूडेड रहता था। आचारा, सॉरी, और ये क्या बात करता था, daily rituals, daily life rites जो हमको, हमको डेली की जो भी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी थी, but that too based on the, sorry, that is varnas, जो हमारे वर्ण थे, चार वर्णों में बांटा गया था, उनके हिसाब से उनकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, वो सब कुछ उसमें इंक्लूडेड था, है ना। लाइफ साइकिल राइट्स भी, जिसमें मैरिज और आपका जनेऊ धारण, सेक्रेड थ्रेड आप लेते हो, उसके लिए क्या प्रैक्टिसेस फॉलो की जानी है, वो सब कुछ इसमें इंक्लूडेड था। फिर along with the varnas and caste system, जो चार आश्रम बताए गए हैं धर्मशास्त्र में, ठीक है, जिसमें ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, इनमें भी इनकी अलग-अलग क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी वो कवर्ड थी। सेकंड टॉपिक था इसमें धर्मशास्त्र में जो इंक्लूडेड था वो था व्यवहार। व्यवहार में क्या था? व्यवहार में लॉज और लीगल प्रोसीजर्स की बात की गई कि जो लॉज हैं वो कैसे होंगे और लीगल प्रोसीजर्स कैसे फॉलो किए जाएँगे। अगर इसका एग्जाम्पल करेंगे, जैसे हम बात करें कि राजधर्म जो है, राजधर्म जो है, राजा क्या है, उसकी क्या ड्यूटीज़ हैं, क्या ऑब्लिगेशंस की हैं राजा की टुवर्ड्स the, the subjects, ठीक है, और वो कोर्ट कैसे ऑर्गेनाइज करता है, लोगों को सुनता है, उनकी विटनेसेस को एग्जामिन करता है, कैसे करेगा और कैसे डिसाइड करेगा, कैसे पनिशमेंट होगी और जस्टिस कैसे परस्यू होगा, that was all included in vyavahara. Then third category was prayashchitta. प्रायश्चित में पनिशमेंट्स की बात की गई, पेनेंसेस की बात की गई कि अगर कोई वायलेटर है तो उसको क्या पनिशमेंट होगी, ठीक है, <coughs> तो वो कैसे उसको, अगर उसको उसने कोई सिन किया है तो उसको क्या सज़ा होनी है या उसको कैसे फो-, अ, उसको एक्सक्यूज़ किया जाएगा, that was all included in this. Then there were religious hermeneutics. अब ये क्या था? This is actually the study and interpretation of the religious text which we have already discussed अभी सो फार, है ना, जिसमें स्मृतिज, वेदास, धर्मशास्त्र एटसेट्रा। तो उस पे अलग-अलग लोगों की क्या रिटन टेक्स्ट थे, उन्होंने इंटरप्रेट करके क्या, अ, रिटन टेक्स्ट दिए about religion, about law, literature, that was all included into this. तो Dharmashastra traditions uses these, uh, textual hermeneutics like example है पूर्व मीमांसा, जो कि इंटरप्रेट करता है इन रिलीजियस टेक्स्ट को, है ना, और ये पूरी एक डिटेल्ड नॉलेज देता है अबाउट the Vedic text कि उनको कैसे इंटरप्रेट करना है और या धर्मशास्त्र को हम कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं। आफ्टर this, अ, धर्मशास्त्र टेक्स्ट जो हैं बहुत सारे, जिसके बारे में हमने बात की थी कि बहुत सारे hundred of them are there, तो उनकी, उनकी इंटरप्रिटेशंस और उनके, उन, उनमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट, अ, टेक्स्ट हैं, जैसे हम बात कर सकते हैं। तो जैसे फर्स्ट है धर्मशास्त्र में फोर टेक्स्ट धर्मशास्त्र में, जिसमें धर्मसूत्र आ गया, ठीक है। धर्मसूत्र क्या है? राइटियसनेस और एक ऐसा सूत्र जिससे जो हमारे को सही दिशा या सही चीज़ों से बांध के रखेगा, ठीक है। और ये कैसे लिखा गया था? प्रोज स्टाइल में लिखा गया था। और ये अलग-अलग आश्रम्स की ड्यूटीज़ के बारे में बात करता है, जैसे हमने पहले भी बात किया, ठीक है। इसके अलावा धर्म सूत्र में बात की गई कि किसी किसी की डाइट क्या होनी चाहिए, उसको क्या खाना है, उसको क्राइम अगर कोई कर देता पनिशमेंट क्या होगी, डेली सेक्रीफाइसेस वो क्या करेगा, फ्यूनरल प्रैक्टिसेस क्या होंगी, ठीक है। धर्मशास्त्र सूत्रा में आपके जो मेजर हैं वो चार हैं, जिसमें अपसम अपस्तंभा, गौतमा, बुद्धयाना और वशिष्ठा। और ये अलग अलग ज्योग्राफिकल लोकेशंस की इंडिया से उधर से रेफर करके आते हैं, मतलब अलग अलग लोकेशंस में अलग अलग धर्मशास्त्र धर्मसूत्रास आते हैं। और इसके अलावा मनुस्मृति है, यज्ञवल्क्य स्मृति है, नारद स्मृति है, है ना, विष्णु स्मृति है, ब्रह्म बृहस्पति स्मृति है, कात्यायनी स्मृति है। ये सारे के सारे these are examples of the various Dharma Sutras that are sources of Hindu law. इसके अलावा last but not the least different commentaries and digests, अलग अलग लोगों ने इनको इन धर्मसूत्राज और धर्मशास्त्राज को स्टडी करके अपनी जो रिलीजियस इंटरप्रिटेशंस दी हैं, कमेंट्रीज दी हैं, वो भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारे Hindu Law का। तो दैट्स इट. अगले वीडियो में बात करते हैं एंग्लो Hindu Law की। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहेगा। बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much and take care.